नमस्कार, आप सभी का स्वागत है और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बकरी के दूध के फ़ायदे के बारे में। बकरी का दूध किसी अमृत से कम नहीं है। बकरी के दूध के बहुत सारे ऐसे फ़ायदे हैं जिन्हें जान के आप हैरान हो जाएंगे। फ़ायदे जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बात करें बकरी के दूध की तो इसमें मैग्नीशियम, कैल्शियम, फास्फोरस और विटामिन ए प्रचुर मात्रा में पाई जाती है। इनमें एलर्जी बढ़ाने वाले तत्व भी नहीं पाए जाते हैं और दिमाग की क्षमता को भी बढ़ाने में बकरी का दूध सहायक होता है। आप कह सकते हैं कि कई सारी पौष्टिक चीज़ों से ये भरपूर होता है और इसीलिए बहुत सारे बीमार व्यक्तियों को बकरी का दूध पीने की सलाह दी जाती है। इसीलिए बकरी का दूध किसी अमृत से कम नहीं होता है। बात करें इसके पहले फ़ायदे की तो बकरी के दूध से जो हार्ट की बीमारी है वो काफ़ी अच्छे मेंटेन होती है, हार्ट का रिदम मेंटेन रहता है, आपके हार्ट का स्वास्थ्य बेहतर रहता है। और साथ ही साथ इसमें विटामिन ए और विटामिन बी होता है जिससे बाल कम झड़ते हैं। बाल अगर झड़ रहे हैं आपके तो उन झड़ते हुए बालों को रोकने के लिए भी ये काफ़ी उपयोगी होता है, इसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इस दूध के अंदर कैल्शियम और फास्फोरस पाया जाता है जो कि आपके हड्डियों को मजबूत करता है, आपके जोड़ों को मजबूत करता है। और अगर हड्डियों में या जोड़ों में दर्द है तो उस दर्द को भी दूर करने में ये काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है और काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होता है। बात करें तो दूध के अंदर कुछ एंटीऑक्सीडेंट के गुण भी होते हैं जो आपके त्वचा को बेहतर बनाते हैं, आपके त्वचा को फ्री रेडिकल्स जो होते हैं उसको ख़त्म करते हैं। साथ ही साथ अगर किसी व्यक्ति के आंत में सूजन है, इंटेस्टाइन में स्वेलिंग है, तो उस स्वेलिंग को दूर करने के लिए भी बकरी का दूध एक महत्वपूर्ण रोल अदा करता है। इसमें पोटेशियम का स्तर काफ़ी अच्छा होता है, इसीलिए ये किसी व्यक्ति के ब्लड प्रेशर को भी कम कर सकता है और ब्लड प्रेशर को भी मेंटेन करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। बात करें तो बकरी के दूध में लिनोलिक एसिड पाया जाता है और ये ब्रेन के डेवलपमेंट के लिए काफ़ी बेहतर होता है। किसी व्यक्ति को चिंता मुक्त रहना है तो वो बकरी के दूध का इस्तेमाल कर सकता है। तो इस प्रकार से बकरी का दूध काफ़ी ज़्यादा लाभदायक होता है। कृपया करके इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।